Hello everyone, welcome on Grasping Python. Grasping Python पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे File Handling से रिलेटेड कुछ एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस की। दो वीडियो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं जिसमें लगभग 50 क्वेश्चंस हम डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक अवेलेबल, आप उनको भी देख सकते हैं। नाउ बिना टाइम वेस्ट के हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 51। 51 की बात करें तो कह रखा है कि a dash is a named location on secondary storage media where data permanently store for later access. अगर हम इसकी बात करें तो इसका करेक्ट आंसर ऑब्वियसली फाइल चला जाएगा। फाइल आपकी एक लोकेशन होती है सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में, लाइक हार्ड डिस्क या फिर पेन ड्राइव के अंदर, जहाँ डेटा को हम स्टोर करते हैं और उसको बाद में हम एक्सेस कर सकते हैं। वेरिएबल आपका क्या होता है, एक स्टोरेज लोकेशन होते हैं, मेन मेमोरी के अंदर होता है, जिसकी वैल्यू वेरी कर सकती है, परमानेंटली स्टोर नहीं होता है। कमेंट्स आपका Python के प्रोग्रामिंग से रिलेटेड होता है, जिसके अंदर कुछ यूजफुल स्टेटमेंट्स जो यूजर के लिए होते हैं, बट ये स्टेटमेंट्स मीनिंगलेस होते हैं लैंग्वेज कंपाइलर या इंटरप्रेटर के लिए। और we can say कि during the execution of the programs compiler और interpreter ignore these statement. And tokens आपकी क्या होते हैं, स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल यूनिट होते हैं प्रोग्राम की। लाइक like अगर मैंने x इक्वल टू ट्वेंटी लिखा तो x आपका एक यूनिट हो गया, इक्वल टू भी एक यूनिट हो गया और ट्वेंटी भी आपका एक यूनिट हो गया। तो ये सारे के सारे आपके टोकन्स होंगे। अगर इस स्टेटमेंट की बात करें तो इसके अंदर थ्री टोकन्स है। तो क्वेश्चन नंबर 51 का जो करेक्ट आंसर आएगा option number A. Next question number 52 की अगर हम बात करें तो इसमें कह रखा है कि अब a dash file consist of human readable character. I think ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। टेक्स्ट फाइल ऐसा होता है जो आपका ह्यूमन रीडेबल कैरेक्टर्स को क्या करता है, स्टोर करता है। Binary file human readable contents को स्टोर नहीं करता है, जिसमें आपका क्या होता है, लाइक मूवी फाइल हो गई या फिर आपकी जेपीजी फाइल होगी, जो ह्यूमन रीडेबल कंटेंट्स नहीं होते उनको रीड नहीं कर सकते हम। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। 53 की अगर हम बात करें तो कह रहा है which of the following file require a specific program to access its contents. कौन सा ऐसा फाइल होगा जो स्पेसिफिक प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट पड़ती है उसके कंटेंट्स को एक्सेस करने के लिए? तो इसमें होता है बाइनरी फाइल, क्योंकि इसके अंदर लोड और डंप फंक्शन हम लोग यूज करते हैं। टेक्स्ट फाइल के अंदर इसकी ज़रूरत नहीं होती है। सीएसवी फाइल के अंदर भी कॉमा सेपरेटेड वैल्यू होती है, तो इसमें भी इसकी ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 54 की, which of the following file can be open in any text editor. कोई भी टेक्स्ट एडिटर के अंदर अगर किसी फाइल को ओपन करते हैं तो टेक्स्ट फाइल ही होती है जो किसी भी टेक्स्ट एडिटर में ओपन कर सकते हैं। लाइक इसको वर्ड में भी आप ओपन कर सकते हैं, नोटपैड में भी आप ओपन कर सकते हैं, कोई भी टेक्स्ट एडिटर लेके उनको आप ओपन कर सकते हैं। बाइनरी फाइल को आप नहीं कर सकते, तो इसलिए ओपन आपका ऑप्शन हट जाएगा। सी हो नहीं सकता and D is the wrong answer. तो क्वेश्चन नंबर 54 का जो करेक्ट आंसर है option number B.
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे। 55 में कह रहा है each line of a text file is terminated by special character called EOL, end of line terminator बोलते हैं इसमें। तो एंड ऑफ लाइन करेक्टर होता है आपका। अब यहाँ पे देखिए स्पेशल करेक्टर होता है EOL, एंड ऑफ लाइन, तो यहाँ पे एंड ऑफ फाइल नहीं हो सकता, end of line option B, end of statement भी नहीं हो सकता, एंड ऑफ प्रोग्राम भी। तो क्वेश्चन नंबर 55 का जो करेक्ट आंसर होगा option number B is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पर। इसमें कह रहा है EOL character in text file, EOL मतलब end of line, end of line अगर आपका होता है तो बैक स्लैश एन हम इसके लिए यूज करते हैं। Option number A is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। 57 में कह रखा है कि which of the following file can be created in a binary, in a Python. Python के अंदर हम टेक्स्ट फाइल भी क्रिएट कर सकते हैं, बाइनरी फाइल भी क्रिएट कर सकते हैं और सीएसवी फाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। मतलब तीनों टाइप्स की फाइल्स को हम क्रिएट कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो option D is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 पर। 58 की अगर हम बात करें तो कह रहा है in which of the following data store permanently. तो वेरिएबल में तो हम स्टोर ही नहीं कर सकते permanently, both and A and B भी नहीं हो सकता, none of the above. File के अंदर डेटा हम परमानेंटली स्टोर करते हैं सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के अंदर, जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पर। ओपन फंक्शन टेक कितने पैरामीटर्स लेते हैं। अब ओपन फंक्शन का देखिए अगर आपने देखा होगा तो एफ इक्वल टू ओपन, यहाँ पे हम लिखते हैं फाइल का नेम और यहाँ पे लिखते हैं हम फाइल का मोड, किस मोड में फाइल को ओपन कर रहे हैं। तो ये दो आर्ग्यूमेंट होते हैं, फाइल का नेम और एक्सेस मोड। तो option A and B is the correct answer. तो both of the above, option C is the correct answer. तो 59 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। Identify the correct statement to open a file. File को ओपन करने के लिए जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए ये वाली चीज़ की अगर हम बात करें तो ये आपका स्टेटमेंट गलत हो चुका है। अगर हम इसकी बात करें डी के साथ यहाँ पे क्या कर रखा है, नेम डॉट टी एक्स टी, तो ये भी गलत हो चुका है क्योंकि हैश यूज कर रखा है। नाउ बी ऑप्शन की अगर हम बात करें तो back slash my folder back slash N, तो बैक स्लैश एन जब यहाँ पे यूज कर रखा है तो यहाँ पे डबल बैक स्लैश यूज करते हैं क्योंकि बैक स्लैश एन क्या होगा आपका एस्केप सीक्वेंस यूज करता है। तो जब भी आप फाइल के अंदर रूट डायरेक्टरी से पाथ प्रोवाइड करते हैं तो उसमें डबल बैक स्लैश यूज करते हैं, राइट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगर बी की बात करें तो यहाँ पे सिंगल बैक स्लैश यूज किया और सिंगल बैक स्लैश में आपने पढ़ा होगा बैक स्लैश एन हो गया, बैक स्लैश टी हो गया, ये सारे के सारे आपके एस्केप सीक्वेंस होते हैं। तो इनका एक स्पेशल मीनिंग होता है लैंग्वेज कंपाइलर के लिए। तो यहाँ पे बैक स्लैश एन ये यूज कर लिया, बैक स्लैश एम, अगर यहीं पे आप double back slash M N use कर लेते तो ये फिर क्या हो जाएगा आपका फाइल का सिंटेक्स हो जाएगा जो रूट के अंदर प्रोवाइड करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 60 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 61 पे, which of the following are the attribute of file handle. File handle के अंदर कौन कौन से एट्रीब्यूट्स होगा। देखिए अब अगर हम बात करें तो फाइल हैंडल के अंदर फाइल को हम क्लोज भी कर सकते हैं, नेम भी होता है फाइल का और फाइल का मोड भी होता है, तो all of the above is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पर। 62 की ये बात कर रहा है write the, write the output of the following code. इसके अंदर ये कह रखा है कि F equal to open test dot T X T और डब्ल्यू मोड में और फाइल को यहाँ पे क्लोज कर दिया। तो यहाँ पे क्या कह रखा है, क्या इसका आउटपुट होगा। तो यहाँ पे देखिए अगर एफ डॉट क्लोज लिखा है तो इसके अंदर फॉल्स आ जाएगा, क्योंकि हमने फाइल को यहाँ पे क्लोज नहीं किया है। तो फाइल को क्लोज करने के लिए F dot close, right. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 63। 63 की हम अगर हम बात करें तो यहाँ पे कह रखा है कि write the output of the following. यहाँ पे फाइल को ओपन किया है और एफ डॉट मोड यहाँ पे क्या कर रहा है, प्रिंट कर रहा है। तो फाइल का मोड आपका डब्ल्यू है, तो W is the correct answer, it means option A is the correct answer. तो क्वेश्चन नंबर 63 आपका आंसर चला जाएगा ऑप्शन ए के साथ। नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पे सिक्सटी फोर पर। 64 पे भी फाइल को ओपन किया और यहाँ पे F dot name attribute use किया, तो फाइल का नेम आपका test dot T X T है, तो इसका करेक्ट आंसर चला जाएगा option number B, right. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पर। 65 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए इन्होंने क्या किया, फाइल को ओपन किया और फाइल को क्लोज कर दिया, then F dot close attribute use किया फाइल ऑब्जेक्ट के साथ, तो यहाँ पे क्लोज है मतलब ये ट्रू है, तो इसका रिजल्ट आ जाएगा ट्रू, क्योंकि यहाँ पे फाइल को आपने क्लोज कर रखा है। अगर आप ये स्टेटमेंट ना लिख के और डायरेक्टली क्लोज एट्रीब्यूट्स को यूज करते तो उस केस में आपका रिजल्ट आ जाता फॉल्स, जो ऑलरेडी अभी एक क्वेश्चन के अंदर हमने डिस्कस किया है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पर। 66 की बात करें तो कह रहा है which of the following attribute of file handle return boolean value, that is boolean value में या तो ट्रू रिटर्न करेगा या फिर फॉल्स रिटर्न करेगा। अब यहाँ पे देखिए नेम के अंदर तो फाइल का नेम रिटर्न करता है, मोड के अंदर फाइल को किस मोड में ओपन किया है, इट मे बी रीड हो सकता है, राइट हो सकता है, या फिर आपका क्या हो सकता है, अपेंड मोड भी हो सकता है। बट क्लोज एक ऐसा एट्रीब्यूट है फाइल हैंडलिंग के साथ जो क्या करता है, बुलियन वैल्यू रिटर्न करेगा ट्रू या फिर फॉल्स। ट्रू रिटर्न करेगा अगर फाइल को क्लोज कर रखा है तो ट्रू, अगर फाइल को क्लोज नहीं कर रखा है तो फॉल्स रिटर्न करेगा, राइट। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 67। 67 की अगर हम बात करें तो देखिए क्या करा है, Ravi, Ravi open a file in Python using open function but forget to specify the mode in which mode the file will open. तो यहाँ पे देखिए अगर किसी फाइल को आपने ओपन किया एफ इक्वल टू ओपन और यहाँ पे फाइल का नेम स्पेसिफाई कर दिया और आपने फाइल का कोई मोड स्पेसिफाई नहीं किया है, अगर आप भूल गए तो बाय डिफॉल्ट आपकी जो फाइल ओपन होती है वो होती है आपकी रीड मोड के अंदर, राइट। तो ये ध्यान रखिएगा बाय डिफॉल्ट फाइल होती है रीड मोड के अंदर, तो इसके अंदर option number C is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 पर। 68 की अगर हम बात करें तो कह रहा है which of the following is a invalid mode.
इनवैलिड मोड की अगर हम बात करें तो देखिए आर बी आपका रीड मोड होता है, आर बी मतलब रीड इन बाइनरी फ़ाइल और प्लस आर का मतलब होता है रीड एंड राइट, ठीक है। इसको आप आर प्लस भी लिख सकते हैं या फिर प्लस आर भी लिख सकते हैं, दोनों वैलिड होते हैं। आप कंफ्यूज कंफ्यूज क्रिएट नहीं होना चाहिए आपका। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा नन ऑफ़ द अबव, क्योंकि ये सारे के सारे क्या होते हैं आपके वैलिड फ़ाइल को ओपन करने के मोड होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 69 पर। इसमें करा है which of the following mode will create a new file if the file does not exist. यहाँ पे देखिए अगर आपकी फ़ाइल पहले से अवेलेबल नहीं है और आप ओपन करना चाह रहे हैं तो कौन सा मोड होगा। देखिए डब्लू मोड में भी फ़ाइल अगर अवेलेबल है तो ओपन होगी, नहीं है तो क्रिएट करके ओपन होगी, और अप एंड मोड में भी। तो यहाँ पे देखिए अप एंड मोड भी है, A plus read and write, और यहाँ पे लिख रखा है प्लस ए, तो ये तीनों के तीनों क्या है आपके करेक्ट आंसर है। ये ध्यान रखिएगा ए प्लस भी यूज कर सकते हो और प्लस ए भी यूज कर सकते हो, दोनों का मीनिंग सेम है यहाँ पे, राइट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 70 पर। 70 की अगर हम बात करें तो इसमें कह रहा है which of the following mode will open a file in a binary and read only. देखिए बाइनरी का मतलब आपको बी बी स्पेसिफाई करना है और रीड ओनली मतलब आर बी के अंदर, तो फाइल का मोड कौन सा हो जाएगा आर बी, तो यहाँ पे ये आर बी हो जाएगा। ये आपका मोड हो जाएगा टेक्स्ट फाइल के अंदर, क्योंकि बाइनरी फाइल नहीं है तो ये आपका ऑप्शन हट जाएगा, ये रीड करेगा, ये भी टेक्स्ट फाइल के अंदर, और आर बी प्लस मतलब रीड और राइट बाइनरी फाइल। यहाँ पे एक बात कर रहा है रीड ओनली की, तो option number B is the correct answer, R B, right. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71। 71 की अगर हम बात करें तो कह रहा है which of the following mode will open the file in read write and binary file. देखिए रीड भी कर रहा है, राइट भी कर रहा है और बाइनरी फाइल की बात कर रहा है, तो आपको बी मोड तो स्पेसिफाई करना पड़ेगा। तो डब्ल्यू बी प्लस मतलब ये भी राइट भी कर रहा है, रीड भी कर रहा है और बाइनरी फाइल भी है, plus W B B, it means ये दोनों के दोनों ऑप्शन ठीक है, दोनों का मीनिंग सेम है, तो बोथ ऑफ द अबव मतलब A and B is the correct answer. तो और यहाँ पे ये चीज ध्यान रखनी है, डब्ल्यू डब्ल्यू बी प्लस या फिर प्लस डब्ल्यू बी, दोनों का मीनिंग सेम होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 72 पर। 72 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे फाइल को ओपन किया है और पूछ रहा है in the given statement the file my file dot T X T will open in which mode. तो यहाँ पे लिख रखा है ए प्लस, ए प्लस का मतलब होता है राइट भी करेगा और अपेंड भी करेगा, राइट। तो अब इसके अंदर क्या कर रहा है, अपेंड के साथ साथ क्या करेगा, प्लस है तो ये क्या करेगा, रीड भी करेगा। तो यहाँ पे अपेंड, और अगर ए का ही मतलब होता तो ये राइट करेगा और अपेंड मोड में ओपन करेगा। तो यहाँ पे append and read is the correct answer. Append and write तो हो ही रहा है, append and read and binary file, क्योंकि बाइनरी फाइल यहाँ पे तब होता जब वो ए बी प्लस लिख रहा होता, ऑल ऑफ द अबव, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर A. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पर। 73 में कह रहा है Ravi open a file my file dot T X T in append mode. In this file the file object और file handle will be at the. अब यहाँ पे देखिए अपेंड मोड में अगर फाइल को ओपन करेगा तो फाइल ऑब्जेक्ट कहाँ होगा? अपेंड मोड में आपको बताया पता है कि जब भी फाइल को ओपन करते हैं तो हमेशा एंड में ऐड करता है data, at the end of the file. तो जब फाइल को अपेंड मोड में ओपन करेंगे तो फाइल हैंडल और या फाइल ऑब्जेक्ट कहाँ होगा आपका? फाइल के लास्ट में होगा। तो बिगनिंग ऑफ द फाइल नहीं, एंड ऑफ द फाइल बिल्कुल, second line of the file नहीं, at the end of the first line no. तो option number B is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पर। 74 में कह रखा है कि Ravi open a file my file dot T X T in a write mode, in which, uh, file, uh, in which file the file object या फिर file handle will be at the. देखिए राइट मोड में जब फाइल को ओपन करता है तो आपको पता है ये आपकी फाइल है, इसको आपने राइट मोड में ओपन किया है तो एंटायर, अ, जो फाइल का कंटेंट्स है उसको क्या कर देगा, ये इरेज कर देगा। इट मीन्स फाइल को ट्रंकेट कर देगा। ट्रंकेट का मतलब सारा डेटा इरेज कर देगा। जब फाइल ट्रंकेट हो जाएगी तो फाइल पॉइंटर कहाँ जाएगा, बिगिनिंग के अंदर आ जाएगा। तो beginning of the file is the right option, right. तो 74 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. End of the file नहीं होगा, सेकंड लाइन, ये सारे के सारे ऑप्शंस रॉन्ग हो जाएंगे। नेक्स्ट 75 की अगर हम बात करें तो Ravi open the file my file D in read mode. In this file the file object या फिर file handle will be at the. देखिए जब भी, भी आप फाइल को रीड मोड में ओपन करेंगे तो यहाँ पे सारे के सारे कंटेंट्स होंगे और फाइल आपका बिगिनिंग के अंदर होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer, क्योंकि बिगिनिंग यहाँ से रीड ऑपरेशन करना है तो बिगिनिंग से ही करेंगे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 76। 76 में कह रखा है कि Ravi open a file in a certain mode. After opening the file he forget the mode. Once, uh, one interesting fact about this mode is if the file already exist all the contents will be overwritten. Help him to identify the correct mode. तो इसमें देखिए ये लाइन अगर आप पढ़ेंगे, if the file already exist all the contents will be overwritten, मतलब जो कंटेंट्स था उसको वो क्या कर देगा, इरेज कर देगा और उस पर ओवरराइट करेगा। तो फाइल का कौन सा मोड होगा? ऑब्वियसली रीड मोड के अंदर तो ऐसा कुछ होता नहीं है, राइट मोड के अंदर ही होता है। तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा राइट मोड। अपेंड मोड के अंदर क्या होता है कि ओवरराइट नहीं, नहीं रहे होगा, आपका कंटेंट्स रहेगा और जो न्यू कंटेंट्स ऐड करोगे वो एंड ऑफ द फाइल करोगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer, right. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 77। Uh, Ram open a file in a certain mode. After opening the file he forget the mode. The interesting fact about the mode are if the file does not exist then the new file will be created, and after opening the file in the mode the file handler will be at the end of the file. तो देखिए अभी थोड़ी देर पहले हमने बात किया था कि अगर फाइल है तो क्या करेगा, फाइल ओपन हो जाएगा और file handler end of the file चला जाएगा। और अगर फाइल नहीं है तो क्रिएट करेगा। तो एंड ऑफ द फाइल में तो तभी जाएगा ना जब आप फाइल को अपेंड मोड में ओपन करोगे, राइट। तो इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा option number C is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 78 पे। 78 में कह रहा है which of the following function is use to close the file. File को क्लोज करने के लिए ऑब्वियसली आपने यूज किया होगा file handle dot close function. तो option number A is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 79 पर, open function return a file object called. देखिए ओपन फंक्शन आपने पढ़ा है एफ इक्वल टू ओपन और यहाँ पे आपने फाइल का नेम दिया है और यहाँ पे फाइल का मोड दिया है। तो जो ओपन फंक्शन होता है ये फाइल हैंडल या फिर फाइल ऑब्जेक्ट को रिटर्न करता है। तो यहाँ पे file handle is the correct answer, object handle नहीं होगा। B file handle is the correct answer, read handle नहीं होगा, राइट हैंडल भी नहीं होगा, तो option B is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पर। क्वेश्चन नंबर 80 की अगर हम बात करें तो क्या रखा है कि which of the following is a valid way to open a file. A with open file का name access mode as a file object, ठीक है, ये भी। F O equal to open file name access mode, ये भी ठीक है। तो both of the above are the correct option. File को इन दोनों तरीके से हम ओपन कर सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, जब विद के साथ ओपन करेंगे तो जो भी कोड लिखेंगे वो सारे के सारे इंडेंटेशन के अंदर यहाँ पे जाएंगे। इंडेंटेशन का मतलब यहाँ पे क्या रहेगा, अगर मान लीजिए आपने फाइल को ओपन किया तो यहाँ पे सपोज कर लीजिए मैं एक फाइल को ओपन करता हूँ तो विद ओपन और यहाँ पे फाइल का नेम, फाइल का मोड स्पेसिफाई किया और यहाँ पे मैंने फाइल का ऑब्जेक्ट बना दिया एफ ओ। अब यहाँ पे जो भी कोड लिखेंगे वो इस इंडेंटेशन में जाएगा। ऐसा आप ओपन फंक्शन के साथ विदाउट विद ओपन करेंगे तो आपको ऐसा कुछ नहीं लिखना होता है। तो ये थे क्वेश्चन नंबर 80 तक। नेक्स्ट वीडियो में हम और डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और अगर कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स करके भी पूछ सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।